नमस्कार चिल्ड्रन, ये चैप्टर Bharat mata से रिवीजन वर्क। फर्स्ट क्वेश्चन है, लोगों की आँखों में कब चमक आ जाती थी? सो, नेहरू जी जब लोगों को, श्रोताओं को यह बताते कि वे ही Bharat mata के अंश हैं, उनसे ही Bharat mata है, तो उस समय उनकी आँखों में चमक आ जाती थी। दूसरा है, लेखक गाँव व शहरों में अपने भाषणों में क्या अंतर रखते थे? तो जैसा चैप्टर में भी दिया है कि शहरों में लोग शिक्षित होते थे, समझदार होते थे और इसी कारण उनकी समस्याएँ भी अलग होती थीं। इसलिए नेहरू जी शहरों में विकास की व स्वतंत्रता संबंधी बातें करते, किंतु गाँव में लोग कम पढ़े लिखे होते थे, उनकी सोच सीमित होती थी, मानसिकता उनकी संकीर्ण होती थी। इसीलिए वे समझाते कि उनसे ही देश है, वे ही देश के अंश हैं और इस प्रकार से वे उन्हें देश की एकता पर बल देते हुए भाषण वहाँ देते थे। थर्ड क्वेश्चन है कि भारत के विकास को लेकर आप क्या सपने देखते हैं? तो ये आप अपने हिसाब से लिख सकते हो कि भारत के विकास को लेकर आप क्या-क्या सपने देखते हो। जैसे कि कोई गरीब ना हो, कोई भूखा ना सोए, सबकी जो आवश्यक आवश्यकताएँ हैं वो पूरी हो जाएं, कोई बेरोजगार ना रहे, शांति हो, कृषि, विज्ञान, औद्योगिक सभी क्षेत्रों में भारत तरक्की करे। तो इस प्रकार के बातें आप इस आंसर में लिख सकते हो और यदि आप कुछ और भी सोचते हो तो आप वो भी लिख सकते हो। आज़ादी के पहले भारत के निर्माण को लेकर नेहरू जी ने क्या सपने देखे थे? सो, नेहरू जी ने मेन तो औद्योगिक क्रांति मीन्स उद्योग धंधे बढ़ें और जो महाजन संस्कृति मीन्स जमींदारी संस्कृति जो थी उससे मुक्ति मिले, किसान तरक्की करें, विज्ञान तकनीकी का विकास हो और गरीबी दूर हो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, लेखक ने कहाँ कहाँ की यात्राएँ की और क्यों? तो ये चैप्टर में ही है। लेखक ने उत्तर पश्चिम में खैबर के दर्रे से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक की यात्राएँ की। वे सारे देश के लोगों को स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रेरित करते थे अपने भाषणों के द्वारा। तो इसीलिए उन्होंने सारे पूरे देश की यात्राएँ की। लेखक को किसानों को हिंदुस्तान की एकता बताना क्यों ज़रूरी लगता था? नेक्स्ट क्वेश्चन है। सो, इसलिए लगता था, जैसा कि पहले भी बताया कि किसान शिक्षित नहीं होते थे और इसीलिए उनकी सोच जो है वो बहुत संकीर्ण होती थी। तो किसान जो है वो अपनी क्षेत्रीयता की भावना को त्याग कर, मतलब जैसे किसान चूँकि गरीब होते थे इसलिए वो देश में बाहर नहीं निकल पाते थे, तो उनको लगता था कि जो उनका अपना क्षेत्र है वही अपना है। तो इसलिए किसान एक क्षेत्रीयता की भावना से ग्रस्त थे। तो लेखक चाहते थे कि किसान क्षेत्रीयता की भावना से बाहर निकलकर उस भावना को त्याग कर पूरे राष्ट्र के विषय में सोचें। लेखक जब उन्हें संपूर्ण भारत के किसानों के विषय में बताते तब उनको लगता कि जैसे संपूर्ण भारत के किसानों की समस्याएँ एक जैसी हैं <clears throat> और तब वे भारत के दूसरे हिस्से के लोगों से अपने आप को कनेक्ट कर पाते और तब उनमें स्वराज के लिए संघर्ष करने की प्रेरणा जागृत होती। सो स्टूडेंट्स, इतना ही इस वीडियो में, और आप लोग इसको आंसर्स को लिख के ज़रूर प्रैक्टिस करना। चैप्टर पहले पढ़ लें, उसके बाद ये आंसर्स लिखें। जहाँ नहीं समझ में आए वो आप व्हाट्सएप के थ्रू पूछ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम दूसरे चैप्टर से, दूसरे पोएम्स हैं उससे हम रिवीजन के लिए क्वेश्चंस देंगे। नमः शिवाय।